Hello students, neet biology in brain channel में आप सभी का मोस्ट welcome. और आज हम बात करेंगे digestionandabsorption के अपने लास्ट लेक्चर के बारे में। आज का जो हमारा टॉपिक है, आज हम जो टॉपिक कवर करने जा रहे हैं वो है disorders of digestive system. Digestive system के जो डिसऑर्डर्स होते हैं, जैसे jaundice हो गया, डायरिया हो गया, वोमिटिंग हो गया, constipation हो गया और indigestion, इनके बारे में हम बात करेंगे। और दो डिसीज के बारे में एनसीईआरटी के अंदर और मेंशन है, वो है marasmus and kwashiorkor. Marasmus and kwashiorkor, इन दो डिसीज के बारे में भी हम बात करेंगे। और यहाँ पर हम कंप्लीट एनसीईआरटी की हर एक लाइन को हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का अपना lecture disorders of digestive system के साथ में। सबसे पहले डिसीज जो एनसीईआरटी के अंदर दी गई है वो है inflammation of alimentary canal. पहली डिसीज है inflammation of alimentary canal, कि जो एलिमेंट्री कैनाल होती है हमारी उसके अंदर सूजन आ जाती है। इन्फ्लेमेशन मीन्स सूजन आ जाती है उसके अंदर। ऐसा क्यों होता है? एलिमेंट्री कैनाल या intestine के अंदर सूजन आ जाती है, तो ऐसा किस वजह से होता है? inflammation of alimentary canal के क्या रीजन होते हैं? इसके रीजन्स होते हैं कि बैक्टीरियल डिसीज हो जाए कोई, हमें बैक्टीरियल डिसीज हो जाए, या कोई वायरल डिसीज हो जाए, वायरल डिसीज हो जाए, या कोई हेलमिंथिक या हेलमिंथिक डिसीज हो जाए, तो इसकी वजह से क्या हो जाता है, जो हमारी एलिमेंट्री कैनाल होती है या हमारी intestine जो होती है और intestine, उसके अंदर सूजन आ जाती है। बैक्टीरियल हो, वायरल हो या हेलमिंथिक कोई डिसीज हो, इसकी वजह से हमारी जो intestine होती है या हमारी एलिमेंट्री कैनाल है उसके अंदर सूजन आ जाती है। तो क्यों होता है ये? अगर हम कोई गंदा पानी पी ले उसकी वजह से हो सकता है, कोई गंदा हम भोजन खा ले उसके अंदर कोई बैक्टीरिया या वायरल इन्फेक्शन हो उसकी वजह से ये हो सकता है। और आप कहोगे हेलमिंथिक के अंदर क्या-क्या आता है? हेलमिंथिक के अंदर आते हैं जैसे हमारे हो गए हुकवर्म, हुकवर्म हो गया हमारा, टैपवर्म हो गया, टैपवर्म हो गया हमारा, राउंड वॉर्म हो गया। ये हमारे कहाँ आते हैं? हेलीमेंथिक डिसीज के अंदर ये आते हैं। और भी आते हैं पिनवॉर्म वगैरह, ये सब हमें देखने को इसके अंदर मिलते हैं। इसके अंदर क्या होता है, हमारे जो एब्डमन होता है, पेट जो होता है, एब्डमन जो नीचे वाला हिस्सा होता है हमारा, एब्डमन वाला हिस्सा होता है, एब्डमन वाले हिस्से में हमें पेन देखने को मिलता है। ये हम किसकी बात कर रहे हैं? जब हमें इन्फ्लेमेशन हो जाता है एलिमेंट्री कैनाल या intestine के अंदर, तब हमें एब्डमन के अंदर पेन देखने को मिलता है। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब एनसीईआरटी के अंदर देख लेते हैं कि इस डिसीज के बारे में एनसीईआरटी ने क्या लिखा है। disorders of digestivesystem के अंदर एनसीईआरटी के अंदर जो पहला डिसऑर्डर है वो है inflammation ऑफ एलिमेंट्री कैनाल या इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट। हमारी जो आंत होती है, intestine होती है, उसके अंदर क्या हो जाता है, सूजन आ जाती है। तो ऐसा क्यों होता है? एनसीईआरटी लिखती है is the most common element due to the bacterial और वायरल इन्फेक्शन। ऐसा क्यों होता है? ऐसा बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन के कारण होता है। हमने आपको बता दिया है बैक्टीरियल होता है, वायरल होता है, और तीसरा कौन सा बताया आपको, हेलीमेंथिक इन्फेक्शन अगर हो जाता है। The infection are also caused by the parasitic of the intestine like, ये हेलीमेंथिक की बात कर रहा है। अब यहाँ पर कुछ इन्फेक्शन कैसे होते हैं, हेली, हेली, हेलीमेंथिक इन्फेक्शन हो जाते हैं, जैसे tapeworm, roundworm, threadworm, hookworm and pinworm. ये कैसे होते हैं? हेलीमेंथिक डिसीज। कुछ अगर हेलीमेंथिक इन्फेक्शन हो जाए तो उसकी वजह से हमें, इनकी वजह से होता है tapeworm, roundworm, threadworm, hookworm, pinworm, ETC. अब बात करते हैं हम jaundice क्या होता है, जो पीलिया बोलते हैं जिसको, jaundice ये क्यों होता है, दूसरा डिसऑर्डर। अब हम बात करते हैं jaundice के बारे में कि jaundice जिसको पीलिया बोलते हैं क्यों होता है। ये ये होता है बाइल पिगमेंट के डिपोजिशन के कारण। jaundice होता है बाइल पिगमेंट के कारण, ड्यू टू बाइल पिगमेंट। इसमें क्या होता है, जो बिलीरुबिन एंड जो बिलीरुबिन कंटेंट जो होता है वो हाई हो जाता है। आपने पढ़ा था बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन, इसके अंदर क्या होता है, जो बिलीरुबिन कंटेंट होता है बिलीरुबिन जो कंटेंट होता है वो हाई हो जाता है। बिलीरुबिन कंटेंट क्या होता है? हाई हो जाता है। बिलीरुबिन कंटेंट हाई हो जाने की वजह से क्या होता है, जो हमारी आई होती है, जो हमारी आंखें होती है और हमारी जो स्किन होती है, आई होती है और हमारी स्किन होती है, उसका कलर चेंज हो जाता है। जो हमारी आई होती है और स्किन होती है उसका कलर चेंज हो जाता है। ये बिलीरुबिन एंड जो बिलीरुबिन कंटेंट है वो हाई किस वजह से होता है? हमारे लीवर के अंदर कोई इन्फेक्शन हो जाता है तो उस वजह से बिलीरुबिन कंटेंट हमारा क्या होता है, हाई हो जाता है। और ये इन्फेक्शन किस वजह से होता है? ये कोई वायरल इन्फेक्शन हो जाता है जिसकी वजह से लीवर के अंदर बिलीरुबिन कंटेंट बढ़ जाता है। कोई वायरल इन्फेक्शन अगर हो जाता है तो उसकी वजह से क्या होता है, जो बिलीरुबिन कंटेंट है वो बढ़ जाता है, मीन्स बाइल पिगमेंट बढ़ जाते हैं और आई का और स्किन का कलर येलो हो जाता है। इसे बोलते हैं हम jaundice. अब देखते हैं jaundice के बारे में एनसीईआरटी के अंदर क्या लिखा है। Jaundice, the liver is affected. Liver क्या होता है? अफेक्टेड होता है। And skin eyes turn yellow due to the deposition of bile pigment. NCERT के अंदर ये बात लिखी है कि जो बाइल पिगमेंट होता है उनके डिपोजिशन के कारण जो हमारी आई होती है और स्किन होती है वो येलो हो जाती है। यही हमने आपको बताया लीवर अफेक्टेड होता है। क्यों होता है लीवर अफेक्टेड? हमें कोई वायरल डिसीज हो जाती है या कोई क्रोनिक डिसीज हो जाती है, लीवर क्या होता है, लीवर डैमेज हो जाता है, बिलीरुबिन कंटेंट जो होता है वो बढ़ जाता है। इसकी वजह से क्या होता है, जो आई होती है और स्किन होती है उसका कलर क्या होता है, चेंज हो जाता है। इसे बोलते हैं हम, इस कंडीशन को हम jaundice बोलते हैं। इस कंडीशन को क्या बोलते हैं हम, jaundice बोलते हैं। अब बात कर लेते हैं वोमिटिंग की। तीसरी दे रखी है वोमिटिंग। वोमिटिंग होती है उल्टी आना। उल्टी आने को क्या बोलते हैं हम, वोमिटिंग। इसके अंदर क्या होता है, जो हमारा स्टमक का जो कंटेंट होता है, यहीं पे समझा देता हूं मैं आपको इसको। जो स्टमक का जो कंटेंट होता है, स्टमक के कंटेंट को हम कैसे क्या करते हैं, स्टमक के कंटेंट को बक्कल कैविटी से होते हुए बक्कल कैविटी से होते हुए माउथ से बाहर निकाल देते हैं। स्टमक के कंटेंट को बक्कल कैविटी से होते हुए उसे माउथ से बाहर निकाल देते हैं, उसे क्या बोलते हैं हम? वोमिटिंग बोलते हैं। स्टमक के अंदर कोई कंटेंट है उसे बक्कल कैविटी से होते हुए माउथ से अगर हम बाहर निकाल देते हैं उसे बोलते हैं वोमिटिंग। और आपने फील किया होगा कि उल्टी आने से पहले हमारा जो अंदर से क्या होती है, एक फीलिंग आती है उसकी कि हमें उल्टी होने वाली है। उस फीलिंग को क्या बोलते हैं, उस वोमिटिंग को हम क्या बोलते हैं? नोजिया बोलते हैं। उस कंडीशन को बोलते हैं हम नोजिया। एनसीईआरटी के अंदर भी यही बात लिखी है, it is the ejection of stomach content through the mouth, कि जो स्टमक का जो कंटेंट होता है उसे माउथ के थ्रू बाहर निकालने की प्रोसेस क्या कहलाती है? वोमिटिंग कहलाती है। क्या कहलाती है? वोमिटिंग कहलाती है। This reflex action is controlled by the vomiting centre in the medulla. जो इसका रिफ्लेक्स एक्शन जो कंट्रोल सेंटर, कंट्रोलिंग सेंटर होता है इसका वोमिटिंग का, वो होता है मेड्यूला के अंदर। ब्रेन के अंदर जो मेड्यूला ऑब्लंगेटा होता है वहां पर इसका सेंटर हमें देखने को मिलता है। A feeling of nausea precede vomiting means हमें ऐसा लग रहा है हम कोई कार में सफ़र कर रहे हैं तो हमें ऐसा फील होता है कि हमें उल्टी आने वाली है, हमें वोमिटिंग होने वाली है, तो उस कंडीशन को क्या बोलते हैं हम? नोजिया बोलते हैं। ये नोजिया क्या है? वो कंडीशन है कि हमें लग रहा है कि वोमिटिंग होने वाली है। अब अगली डिसीज एनसीईआरटी के अंदर क्या मेंशन है, वो है डायरिया। डायरिया, डायरिया क्या होता है? जब हमारा जो वो होता है बोवल मोमेंट होते हैं उनकी फ्रीक्वेंसी एबनॉर्मल हो जाती है। इसके अंदर क्या होता है? The abnormal frequency of bowel movement. इसके अंदर क्या होता है? फीकल डिस्चार्ज के साथ लिक्विड की मात्रा बढ़ जाती है। जो फीकल डिस्चार्ज होता है, फीकल डिस्चार्ज जो एक्सक्रीटा होता है, हमारा मल होता है, एक्सक्रीट, जो एक्सक्रीटा होता है, जो मल होता है हिंदी में जिसको बोलते हैं हम, उसके साथ में लिक्विडिटी बढ़ जाती है। उसके साथ में क्या होता है? इंक्रीज द लिक्विडिटी, कि उसके साथ पानी की मात्रा बढ़ जाती है। इस कंडीशन को क्या बोलते हैं हम? डायरिया बोलते हैं। इस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं? डायरिया बोलते हैं। ये भी किस वजह से होता है? ये भी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन की वजह से ही होता है। ये बॉवल मूवमेंट क्या है? ये बॉवल मूवमेंट है हमारे, जो बॉवल मूवमेंट लिखे है, ये बॉवल मूवमेंट वही है पेरिस्टालसिस मूवमेंट।
पेरिस्टालसिस मूवमेंट के बारे में ही ये बात कर रहा है। इनकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो डिस्टर्बेंस हो जाती है। उस डिस्टर्बेंस हो जाने की वजह से क्या होता है, जो फीकल डिस्चार्ज होता है उसके साथ में लिक्विड कंटेंट आना शुरू हो जाता है और इस कंडीशन को बोलते हैं डायरिया। जब हम एक्सक्रीटा या स्टूल पास करते हैं तो उसके साथ में हमें वाटरी कंटेंट ज़्यादा दिखाई देता है, इसे बोलते हैं हम DIOREHEA। It reduce the absorption of food. इसमें क्या होता है, हमारा जो फूड है वो अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब नहीं हुआ होता। मीन्स ये एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड, जो फूड के एब्जॉर्प्शन है उसे कम करता है। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। दो चीज़ याद रखनी है बस, जो बोवल मूवमेंट है उसकी फ्रीक्वेंसी एबनॉर्मल हो जाती है, फीकल डिस्चार्ज के साथ लिक्विड आना शुरू हो जाता है, इस कंडीशन को डायरिया बोलते हैं। एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड इससे क्या हो जाता है, कम हो जाता है। अब constipation जो होता है ये इसका बिल्कुल उल्टा होता है। ये इसका क्या होता है, उल्टा होता है। इसमें पानी की मात्रा कम होती है, इसमें पानी होता ही नहीं है। Constipation के अंदर क्या होता है, in constipation the faeces are retain within the colon as bowel movement occur irregularly. इसके अंदर क्या होता है, जो हमारे फीसिस होते हैं वो कोलोन के अंदर फंस जाती है, मतलब लंबे समय तक वो कोलोन के अंदर रहती है और जो बोवल मूवमेंट होते हैं उसकी फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है। इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है, यहाँ पर बोवल मूवमेंट की कम और यहाँ पर बोवल मूवमेंट की फ्रीक्वेंसी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। मीन्स यहाँ पर पेरिस्टालसिस मूवमेंट बहुत कम हो जाते हैं और वहाँ पर पेरिस्टालसिस मूवमेंट क्या होते हैं, डायरिया में बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर पेरिस्टालसिस मूवमेंट कम होते हैं तो स्टूल पास करने में बहुत दिक्कत होती है। वो स्टूल कहाँ है, सिकम वाले पोर्शन में हमारा रुका हुआ होता है। हमें लगता है ऐसे कि हम स्टूल पास करने वाले हैं, बट ऐसा नहीं होता है, बैठे रहते हैं बट आती नहीं है। ये होती है constipation की समस्या। अब बात करते हैं indigestion. Indigestion के अंदर ऐसा लगता है कि जो हमने फूड है वो खा लिया है, हमने थोड़ा सा फूड खा लिया है, बट ऐसा लगता है कि हम पूरे टाइम हमें छके छके से हम लगते हैं। मीन्स हमेशा ऐसा लगता है हमने बहुत ज़्यादा खा रखा है, बट हमने खाया कुछ भी नहीं होता, बट हमको ऐसा लगता है कि हमने बहुत ज़्यादा फूड खा रखा है, बहुत ज़्यादा फूड इनटेक कर रखा है। Indigestion के अंदर क्या होता है, एक ऐसी कंडीशन है फूड प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं होता इसके अंदर, फूड को प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं होता इसके अंदर। इस वजह से क्या होता है, leading a feeling of fullness, ऐसा लगता है कि हमने बहुत कुछ खा रखा है, पेट छका छका सा हमको लगता है।
मीन्स हमने बहुत ज़्यादा भोजन खा लिया है, ऐसा हमें लगता है। अगर एक दो रोटी भी हम खा लेते हैं तो हमको ऐसा लगता है कि हमने सात आठ रोटी खा रखी है, बट ऐसा नहीं होता है। The causes of indigestion are inadequate enzyme secretions. ऐसा किस वजह से होता है? हमने जो एंजाइम्स होते हैं उनका सिक्रेशंस कम है, हमारे भोजन के अंदर जो डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं उनका सिक्रेशंस कम है, इस वजह से ये देखने को मिलता है। हमें कोई एंजाइटी है, मीन्स कोई चिंता है, फूड पॉइजनिंग हो रखी है हमें। फूड पॉइजनिंग का क्या मतलब है कि हमें हमारी जो एलिमेंट्री कैनाल है उसके अंदर कोई इन्फेक्शन हो रखा है, इस वजह से हमको ऐसा लगता है। ओवर ईटिंग, किसी दिन ऐसा हो गया हमने बहुत ज़्यादा खा लिया, अगर बहुत ज़्यादा खा लिया तो फिर खाने का तो मन ही नहीं करेगा, ओवर ईटिंग कर रखी है। या कोई स्पाइसी फूड हमने खा रखा है, स्पाइसी फूड की वजह से भी indigestion की प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है। ये फूड पॉइजनिंग किसी वायरल इन्फेक्शन के कारण ये हो सकती है। अब बात करेंगे हम protein energy malnutrition के बारे में कि protein energy malnutrition क्या होता है। उसके, उसके अंदर दो डिसीज होती है, Kwaishorkar और marasmus, उनके बारे में हम बात करते हैं। जो protein energy malnutrition की जो प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है, ये हमको डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर देखने को मिलती है। ये हमें डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर देखने को मिलती है। डेवलपिंग कंट्रीज जैसे जो अफ्रीकन कंट्रीज हो गए हमारे, जैसे नाइजीरिया, यूथोपिया, ये केन्या, इस तरीके के जो कंट्रीज है वहाँ पर हमें ये यूथोपिया वगैरह में ऐसी कंडीशन हमें देखने को मिलती है डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर। ऐसा क्यों होता है, मीन्स प्रोटीन की कमी क्यों होती है? इसके बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। इसके शुरू में जो protein energy malnutrition के जो रीज़न है, इसके रीज़न काफ़ी सारे दे रखे हैं। जो डेवलपिंग कंट्रीज है वहाँ पर देखने को मिलता है, वहाँ पर कोई जो मिट्टी है वो उपजाऊ नहीं है, ड्रोट पड़ा है, सूखा पड़ा हुआ है, ये कारण हो सकता है वहाँ पर। या फिर दो देशों के बीच पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस बढ़ गया है, या इसके कुछ रीजंस हो सकते हैं। पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस हो रखा है, पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस से मतलब है कोई दो देशों के बीच लड़ाई हो रखी है और हम तीसरे देश से माल एक्सपोर्ट करवा रहे हैं, जिससे उस वस्तु का रेट बहुत ज़्यादा बढ़ रखा है, जो हर एक नॉर्मल इंसान तक वो चीज़ नहीं पहुंच, पहुंच सकती, इसलिए उनका रेट क्या हो रखा है, हाई हो रखा है। तो इस वजह से क्या होता है, उसके रेट बढ़ जाते हैं, ये रेट बढ़ जाते हैं तो हर एक आम इंसान तक वो चीज़ नहीं पहुंच सकती।
इस वजह से भी प्रोटीन डेफिशिएंसी देखने को मिल सकती है। अब हम बात करेंगे जो protein energy malnutrition है, जो हमने आपको दो तीन कंडीशन बताई, एनसीईआरटी भी इन्हीं कंडीशन के बारे में बताती है। The dietary deficiency of protein and total food calories are widespread in many underdeveloped countries of South and East Asia, South America, West and Central Africa के अंदर हमें कंडीशन देखने को मिलती है। मीन्स प्रोटीन और फूड कैलोरी हमें अच्छे से नहीं मिल पाती है, क्योंकि वहाँ पर प्रोटीन अच्छी तरीके, वो जो ड्रोट सूखा पड़ा हुआ है, फसल हम अच्छे तरीके से उगा नहीं सकते, बाहर से माल एक्सपोर्ट नहीं हो रहा है, उनकी कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, तो प्रोटीन और कैलोरी किसी वहाँ पर नॉर्मल बच्चों को अच्छे तरीके से नहीं मिल पाती है। तो ये कंडीशन हम किस किस कंट्रीज़ के अंदर देखने को मिलती है? साउथ कंट्रीज जो है हमारे पास, साउथ अफ्रीकन जो कंट्रीज़ है वहाँ पर ये चीज़ देखने को मिलती है। साउथ अमेरिका के अंदर, सेंट्रल अफ्रीका के अंदर ये चीज़ हमको देखने को मिलती है। जो protein energy malnutrition है, पीएम शॉर्टकट में बोल देते हैं, may affect large secretion of population during drought, सूखे के कारण हो सकती है। Famine and political turmoil, turmoil, वहाँ पर कोई पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस छिड़ रहा है उस वजह से ये कंडीशन हो सकती है। This happened in the Bangladesh during the liberation of war and in Ethiopia during the severe drought in the mid eighties. Bangladesh के कारण ये कोई यहाँ पर लिबरेशन वॉर हमको वहाँ देखने को मिला था, वहाँ पर ये कंडीशन देखने को मिली थी। यूथोपिया के अंदर एटीन, मिड एट्टीज़ के अंदर क्या था, वहाँ पर सूखा पड़ा था, तो वहाँ पर भी हमको ये कंडीशन देखने को मिल रही थी। Protein energy malnutrition affect infant and children to produce marasmus and kwashiorkor. जो protein energy malnutrition होता है, इसके कारण जो बच्चे होते हैं उनके अंदर हमें दो डिसीज देखने को मिलती है। पहली होती है marasmus, दूसरी होती है Kwaishorkar. अब marasmus क्या होती है, Kwaishorkar क्या होती है, इसके बारे में हम बात करते हैं। यही मेन चीज़ है जो हमें पढ़नी है, marasmus एंड Kwaishorkar. ये दो डिसीज होती है, एक होती है marasmus, marasmus ये इधर marasmus है और ये कंडीशन है Kwaishorkar, Kwaishorkar. अब हम इसके अंदर जो मेन मेन पॉइंट है उनके बारे में आपको बता देते हैं। जो Kwaishorkar होती है ये क्यों होती है, आपको याद रखना है कि जो marasmus होती है ये प्रोटीन की डेफिशिएंसी से होती है।
ये प्रोटीन की डेफिशिएंसी से होती है। प्रोटीन की कमी से कौन सी देखने को मिलती है हमें? Kwaishorkar. Marasmus किसकी वजह से देखने को मिलती है? ये प्रोटीन, प्रोटीन प्लस कैलोरी, इसमें प्रोटीन तो होती है, साथ में अच्छे तरीके से इन्हें भोजन भी नहीं मिल पाता है, इस वजह से हमें marasmus देखने को मिलती है। जो Kwaishorkar होती है ये एक साल से अधिक के बच्चे में देखने को मिलती है, more than one year, more than one year, एक साल से अधिक के बच्चे के अंदर हमें Kwaishorkar देखने को मिलती है, जबकि marasmus एक साल से कम के बच्चे के अंदर देखने को मिलती है, less than one year, less than एक से कम साल का जो बच्चा होता है उसके अंदर हमें देखने को मिलती है। अब आप इसके अंदर देख सकते हैं जो Kwaishorkar का बच्चा होता है, इसका जो पेट है वो फूला हुआ होता है, पेट मोटा हो जाता है, पेट क्या हो जाता है इसका अंदर मोटा हो जाता है, odema बोलते हैं इसको हम, odema, odema यहाँ पर देखने को मिलता है। बट जो बच्चे होते हैं Kwaishorkar के, इसके अंदर हमें एक्सटेंसिव ई इमैकिएशन देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? एक्सटेंसिव emaciation या thining of limbs बोल सकते हैं, या thining of limbs मीन्स आपको ने तो ये याद रखना है, इसके अंदर शरीर मोटा हो जाता है और दूसरी तरफ marasmus के अंदर जो उंगलियां होती है, जो पेट होता है, सब कुछ क्या हो जाता है, बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है। उसकी जो मसल्स है, मांसपेशियां है, यहाँ तक कि वो भी आप देख सकते हैं वो दिखने लगती है। ये होता है marasmus के अंदर। और Kwaishorkar के अंदर क्या हो जाता है, ऐसे पेट इसमें मोटा हो जाता है, उसका शरीर मोटा हो जाता है और उनकी क्या हो जाती है, ग्रोथ स्टंट हो जाती है। स्टंटेड ग्रोथ हमें यहाँ पर देखने को मिलती है दोनों के अंदर। दोनों के अंदर क्या होती है, स्टंटेड ग्रोथ देखने को मिलती है। मीन्स जो ग्रोथ होती है दोनों बच्चों की वो रुक जाती है। ग्रोथ क्या होती है, एक दो साल के बाद वो रुक जाती है, ग्रोथ इसकी नहीं होती है। एक साल दो साल के बाद इनकी ग्रोथ क्या होती है, बहुत, अगर ग्रोथ होती भी है तो बहुत धीरे धीरे इनकी ग्रोथ हमें देखने को मिलती है। इसके अंदर क्या हो जाता है, पेट फूल जाता है, स्वेलिंग हो जाती है, जिसे हम odema बोलते हैं। अब आपने ये याद रखना है कि इसके अंदर जो marasmus होता है, Kwaishorkar है, ये क्यों होते हैं, ये क्यों होते हैं, आपको याद रखना है। दूसरे कलर से मैं लिख देता हूं इनको।
जो Kwaishorkar होता है ये क्यों होता है? Kwaishorkar होता है जब बच्चे का जो मिल्क है, जो मदर का जो मिल्क है, उसको हम चेंज कर देते हैं, उसको हम चेंज कर देते हैं मीन्स या उसको रिप्लेस कर देते हैं, उसको हम रिप्लेस कर देते हैं। रिप्लेस किससे करते हैं? सॉरी, इसे हम रिप्लेस कर देते हैं। जो मिल्क है इसको हम चेंज कर देते हैं या रिप्लेस कर देते हैं किससे? लो प्रोटीन डाइट दे देते हैं इनको बच्चों को, लो प्रोटीन, लो प्रोटीन डाइट, लो प्रोटीन डाइट देना शुरू कर देते हैं। इस वजह से क्या होता है, बच्चों का पेट इनका फूल जाता है, इन्हें प्रोटीन अच्छे तरीके से नहीं मिल पाती है, तो तब क्या कौन सी बीमारी होती है? Kwaishorkar. जबकि marasmus के अंदर ऐसा नहीं होता। marasmus के अंदर क्या होता है, जो मदर है इस बच्चे को पैदा हुए अभी चार पाँच महीने ही हुए हैं, बट मदर क्या होती है, वो दोबारा से प्रेग्नेंट हो जाती है। मदर क्या होती है, प्रेग्नेंट हो जाती है। मदर प्रेग्नेंट हो जाने की वजह से दूसरा बच्चा प्रेगनेंसी लग चुकी है, तो जो उसका मिल्क है वो छुड़वा दिया जाता है। मीन्स दो चाइल्ड के बीच में यहाँ पर गैप नहीं देखने को मिलता, दो चाइल्ड के बीच में गैप देखने को नहीं मिलता है। मदर दोबारा से प्रेग्नेंट हो जाती है तो जो पहले वाला चाइल्ड है उसको दूध, उसको दूध मीन्स उसको ज़्यादा समय तक दूध नहीं पिलाया जाता मदर का, तो इस वजह से कौन सी बीमारी होती है, marasmus उसके अंदर बीमारी देखने को मिलती है। अब देखते हैं marasmus के बारे में एनसीईआरटी में क्या लिखा है। marasmus, marasmus is produced by the simultaneously deficiency of protein and calorie. हमने बताया प्रोटीन और कैलोरी दोनों की वजह से होती है marasmus. देखने को मिलती है बीमारी। It is found infant less than one year of age, एक साल से कम के बच्चे के अंदर ये बीमारी देखने को मिलती है। If mother is replace too early by other food which are poor in both protein and calorie value. <coughs> यदि मदर क्या करती है, वो अपने फूड को जल्दी चेंज कर देती है, मिल्क प्रोटीन और कैलोरी वैल्यू जिनकी कम होती है, मदर बच्चों को ऐसा फूड देना शुरू कर देती है जिसमें प्रोटीन व कैलोरी वैल्यू कम होती है, तब क्या बीमारी हो जाती है, marasmus हो जाती है।
या एक इसका रीजन और होता है, mother has second pregnancy child birth when the older infant is still too young. Means mother को दूसरी प्रेगनेंसी लग चुकी है बट अभी जो पहला बच्चा है वो बहुत ज़्यादा छोटा है, उसको मिल्क की आवश्यकता है बट उसको मिल्क मिल नहीं पा रहा है। इस वजह से क्या होती है, marasmus की बीमारी हो जाती है, प्रोटीन व कैलोरी डेफिशिएंसी हो जाती है। In marasmus protein deficiency impair growth and replacement of tissue protein, extreme emaciation of bodies. Means जो मस, जो मसल्स है वो देखने को मिलती है, जो उसके हाथ पैर है वो बहुत ज़्यादा पतले हो जाते हैं, स्किन क्या हो जाती है, सूख जाती है, स्किन रिंकल्ड हो जाती है, थिन हो जाती है, पतली हो जाती है। Growth rate and body weight decline considerably, जो इसका ग्रोथ रेट है और बॉडी वेट है वो घट जाता है। Every even growth and development of brain and mental facilities are impaired. यहाँ तक कि उसका जो उसकी ग्रोथ है, उसका ब्रेन का जो विकास है वो सब क्या हो जाता है, रुक जाता है marasmus के अंदर। अब बात करते हैं Kwaishorkar के अंदर। Kwaishorkar के अंदर क्या देखने को मिलता है, Kwashiorkor is produce by the protein deficiency combined by the calories deficiency. Kwashiorkor के अंदर क्या देखने को मिलता है हमें, केवल प्रोटीन डेफिशिएंसी देखने को मिलती है। प्रोटीन की डेफिशिएंसी से क्या होती है, ये Kwaishorkar होती है। It result from the replacement of mother milk by the high calorie low protein diet in a child more than 1 year of age. हमने बताया था Kwaishorkar एक साल से अधिक के बच्चे के अंदर देखने को मिलता है और जो मदर का मिल्क है उससे हम हाई कैलोरी डाइट से रिप्लेस कर देते हैं, बट उसके अंदर प्रोटीन की मात्रा कम है। हमने आपको बताया था उसके अंदर प्रोटीन की डेफिशिएंसी हो जाती है, बच्चा एक साल से अधिक का है। Like marasmus kwashiorkor show wasting of muscles, इसके अंदर भी जो मसल्स है उनकी वेस्टिंग देखने को मिलती है। thining of limbs इसके अंदर भी देखने को मिलता है, फेलियर ऑफ ग्रोथ इसके अंदर भी देखने को मिलता है, और ब्रेन डेवलपमेंट इसके अंदर भी सब कुछ में कंडीशन देखने को मिलती है। बट इसके अंदर एक अदर कंडीशन देखने को मिलती है, but unlike marasmus some fat is still left under the skin हमें देखने को मिलता है, जिसे हम बोलते हैं odema, जिसे हम odema बोलते हैं। फैट क्या होता है, स्किन के अंदर कुछ फैट इकट्ठा हो जाता है। मोरेवर एक्सटेंसिव odema ये लिख रखा है एनसीईआरटी के अंदर, एक्सटेंसिव odema यहाँ पर देखने को मिलता है। And swelling of body part are seen, और जो इसके बॉडी पार्ट है और में भी फूल जाते हैं। तो यहाँ पर हमारा digestionandabsorption वाला चैप्टर होता है खत्म। अगली क्लास में हम चैप्टर शुरू करेंगे breathing and exchange of gases. हमने इस चैप्टर की एनसीईआरटी की हर एक लाइन को कवर किया है विद उसके डायग्राम को समझाते हुए हम पूरे चैप्टर में आगे बढ़े हैं। अगर आपको इस चैप्टर में फिर भी कोई दिक्कत होती हो तो कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं, वहां पर मैं आपके सभी डाउट दूर कर दूंगा।
अब आपने अगला चैप्टर शुरू करना है, वो होगा breathing and breathing and exchange of gases. और हम बोटनी के अंदर जो चैप्टर हमारा चल रहा है वो है, अ, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन चैप्टर हमारा चल रहा है। तो थैंक यू बच्चों, मिलते हैं अगले लेक्चर में। मेहनत करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।